Hey everyone, welcome back to my channel Aarti makeover. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि अगर आपके बालों पे Permanent Straighting हुई है तो आपको हेयर स्पा कैसे करना चाहिए और कैसे करवाना चाहिए। तो यहाँ पे ये मेरे रियल क्लाइंट है, इनके अभी पंद्रह बीस दिन पहले ही इन्होंने बाहर से कहीं से Permanent Straighting करवाई थी और अब इनको चाहिए थी हेयर स्पा। तो मैं आप लोग को पूरा step by step दिखाने वाली हूँ कि अगर Permanent Straighting करते हैं या फिर स्मूथनिंग, केराटिन, रिबॉन्डिंग आप कुछ भी करवाते हैं तो उसके बाद जो हेयर स्पा है वो आपको कैसे करना चाहिए। तो सबसे पहले इनके बाल को हम लोग अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा गीला कर लिया है बाल को, फिर इनका जो शैम्पू था ना हमने वही यूज़ किया है। आप कोशिश करें कि आप जिस, जो भी ब्रांड का उन्होंने ट्रीटमेंट करवाया है उसी ब्रांड का आप शैम्पू वगैरह यूज़ करें, मास्क यूज़ करें। तो ये अपना शैम्पू खुद लेके आई थी क्योंकि इन्होंने Straighting का ट्रीटमेंट कहीं और से करवाया था और स्पा करवाने आए थे, तो ये अपना शैम्पू लेके आए थे। इन्होंने कैरा स्मूथ करवाया था तो इन्होंने उसी का शैम्पू लेके आए थे। तो सबसे पहले हम स्कैल्प पे अच्छे से शैम्पू लगा लेंगे और फिर उसका जो झाग होता है ना उसी को हम लोग लेंथ पे अप्लाई करेंगे। एक्स्ट्रा शैम्पू नहीं लेना है लेंथ के लिए, वरना लेंथ बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं क्योंकि ऑलरेडी Straighting वगैरह से जो थोड़े से लेंथ होते हैं ना वो हल्के से फ्रीजे और ड्राई हो जाते हैं, इसीलिए लेंथ पे शैम्पू अप्लाई नहीं करेंगे। जो भी स्कैल्प पे रहता है ना उसी को नीचे नीचे पूरा अप्लाई करेंगे और अच्छे से फिर उसको रिंस पानी से धो लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लॉरियल का हेयर स्पा। आप ध्यान रखें अगर आप हेयर स्पा कर रहे हैं ना तो सब चीज़ अच्छे कंपनी का, अच्छे ब्रांड का ही यूज़ करें, कोई भी लोकल चीज़ें यूज़ ना करें क्योंकि हेयर इन और स्किन पे ना हर बार अच्छी चीज़ें ही यूज़ होनी चाहिए। तो यहाँ पे अभी हम लोग ने यहाँ पे इनके बाल का पार्टिंग कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा सा सेक्शन ले लेंगे। आप देख सकते हो कैसे मैंने इस तरह से सेक्शन लिया है, आपको भी ऐसे ही लेना है। ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत पतला पतला सेक्शन लेना है, आप थोड़ा सा मोटा सेक्शन भी ले सकते हैं। और उसके बाद आपको इसी तरह क्रीम अप्लाई करके पूरे क्रीम को ऐसे मर्ज करना है। पर ध्यान रहे बाल बहुत ज़ोर ज़ोर से नहीं खींचना है। आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत ज़ोर से कर रही हूँ, लेकिन मैं बहुत ही हल्के हाथ से अप्लाई कर रही हूँ एंड बहुत हल्के हाथ से मैं उसको पूरे मिक्स कर रही हूँ। और ये क्रीम अगर जड़ पे लग भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेन स्पा कर-, करवाते हैं कि बाल थोड़े से सॉफ्ट हो और अगर टूटे टूटे बाल हो तो वो थोड़े से अच्छे लगे, नरिश हो बाल को, इसीलिए स्पा करवाया जाता है। तो इसीलिए आप इसको जड़ पे लगाओ नहीं लगाओ कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है। तो यहाँ पे देखो मैंने एक तरफ पूरी क्रीम अच्छे से अप्लाई कर दी थी। पूरा वीडियो नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि कैमरा पकड़ने के लिए अलग से मेरे पास कोई है नहीं, हम दो ही जन हैं। तो यहाँ पे वो थोड़ा थोड़ा मेरी हेल्प भी करवाती है और थोड़ा थोड़ा मैं आप लोग को पूरा दिखा रही हूँ कि ऐसे ही छोटे छोटे सेक्शन में आपको पूरे बालों पे क्रीम लगा लेनी है और इसके बाद आपको पूरे बाल को दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। जब स्पा, जब कोई केमिकल ट्रीटमेंट होता है ना बालों पे तो उसमें आपको हीट देने की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पे अभी हम लोग कोई इनको हीट नहीं देंगे। जो स्पा में, नॉर्मल स्पा में हीट दिया जाता है, बट ये वाले स्पा में आपको हीट नहीं देना है बालों पे। फिर आपको जेंटली मसाज करना है हल्के हल्के हाथों से। इनको दस से पंद्रह मिनट तक अच्छे से मसाज देंगे ताकि बहुत ज़्यादा रिलैक्स लगता है मसाज से। एंड अगर आपको स्पा के पूरे मसाज के स्टेप्स कैसे होते हैं अगर आपको जानना है तो मुझे कमेंट करके बताइए। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको step by step बताऊंगी कि आपको कैसे मसाज देनी चाहिए। अभी मैं पूरे स्टेप्स नहीं दिखाऊंगी, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा।
तो यहाँ पे मैंने उनको अच्छे से मसाज दी है। आपको सिर पे अच्छे से देना है, गर्दन पे, और जब आप मसाज दो ना तो थोड़ा सा उनके आपको कंधे पे भी देना है, हर जगह अच्छे से मसाज देनी होती है। तो आप लोग कमेंट करके बताओ अगर आप लोग मसाज के पूरे स्टेप्स जानना चाहते हो तो मैं स्टेप पूरा आप लोग को सिर्फ मसाज के ऊपर एक वीडियो बना के ज़रूर दिखाऊँगी। मसाज देने के बाद फिर से आपको कर लेना है बालों को वॉश अच्छे से, और इसमें अच्छे से आपको जो क्रीम होती है ना उसको निकालनी होती है, क्योंकि इसके ऊपर आपको दोबारा शैम्पू अप्लाई नहीं करना है। तो इसमें जो क्रीम है ना उसको अच्छे से निकालेंगे। इसकी क्रीम बहुत ज़्यादा चिकनी होती है तो निकालने में बहुत मुश्किल होती है। तो इसकी क्रीम अच्छे से निकालने के बाद हम बालों को कर लेंगे ड्राई, और इसके बाद थोड़ा सा सीरम अप्लाई कर लेंगे, और इसके बाद आपको कुछ भी करने की नीड नहीं है। और इनका बाल का रिजल्ट देखो आप लोग कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना। तो आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरी क्लाइंट तो बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे ना। मैं ऐसे ही और टॉपिक के ऊपर वीडियोस लाते रहूँगी, तो इसके लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care.